Hello everyone, this is SirAsif Ali. आज का हमारा टॉपिक Error Detection और सेंटेंस करेक्शन है। वीडियो पूरी देखें, अगर के आपको समझ में आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको क्या समझ में आया और कितना समझ में आया, और ये भी बताएं कि क्या इस टॉपिक को मज़ीद लेके चलें हम। अगर कि अच्छी रिस्पॉन्स मिली इस वीडियो से तो एक नया टॉपिक फिर इसके ऊपर लाएंगे, और भी मज़ीद रूल्स हैं। पहले हमने सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट लिया है, इसके कुछ रूल्स डिस्कस करेंगे, फिर और भी टॉपिक्स हैं जिन जिनसे Error Detection या सेंटेंस करेक्शन के टॉपिक दिए जाते हैं, फिर हमें सही करने होते हैं। तो और भी टॉपिक डिस्कस करेंगे, वो तब करेंगे जब आपकी इस वीडियो पे अच्छी रिस्पॉन्स मिलेगी। कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें। Number one, two or more singular subjects connected by and usually take a verb in the plural. दो या दो से ज़्यादा सब्जेक्ट्स जो कि कनेक्टेड है एंड से, वो अपने साथ वर्ब हमेशा प्लूरल लेंगे। सिंगुलर का मतलब होता है अकेला और प्लूरल का मतलब होता है एक से ज़्यादा। एक से ज़्यादा कैसे? दो, तीन, चार, पाँच, छः, जितने भी हो, दो से ज़्यादा हो तो प्लूरल। क्या कहा गया? दो या दो से ज़्यादा सिंगुलर सब्जेक्ट जो कि कनेक्टेड है एंड से, तो उनका जो वर्ब होगा वो क्या होगा? हमेशा प्लूरल होगा। फॉर एग्जाम्पल, एक इनकरेक्ट सेंटेंस लेते हैं, Saqib and Zulqarnain is here. क्या ये सही है या गलत है? गलत है। क्यों गलत है भाई? जब हमने कहा कि दो या दो से ज़्यादा सब्जेक्ट जो कनेक्टेड हो एंड से, वो वर्ब प्लूरल लेंगे, तो यहाँ पे इस वर्ब है वो सिंगुलर है, तो इसका मतलब ये कि यहाँ पे जो इज है वो मिस्टेक है और इसे सही करना है। अब करेक्ट जुमला क्या होगा? Saqib and Zulqarnain are here. क्यों सही है ये? क्योंकि रूल में कहा यह गया कि दो या दो से ज़्यादा सब्जेक्ट जो कि कनेक्टेड है एंड से, उनके साथ वर्ब कौन सा यूज करना चाहिए? प्लूरल करना चाहिए ऑब्वियसली। तो साकिब एंड सेंटर पे यूज हुआ, फिर जुल्करनैन आया, दो सब्जेक्ट हो गए, तो मैं इज की बजाय आर यूज किया क्योंकि दो नाम थे, वर्ब ऑब्वियसली प्लूरल होना चाहिए। दो सब्जेक्ट थे, बीच में एंड यूज किया और वर्ब हमने प्लूरल यूज किया, तो जुमला हमारा करेक्ट हो गया। बात समझ आ गई ना? देखो कितना आसान था। अब कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Number two, if two singular nouns refer to the same person or thing, the verb must be singular. दो सिंगुलर नाउन जो कि रेफर कर रहे हैं सेम पर्सन या सेम चीज को, एक ही चीज है, लेकिन वहाँ पे उसके लिए दो नाम यूज हुए हैं, तो verb must be singular. Verb को क्या होना चाहिए? सिंगुलर होना चाहिए। बात समझ में आई? एक बार और रिपीट करता हूँ, दो सिंगुलर नाम हैं और रेफर कर रहे हैं, बता रहे हैं एक ही पर्सन, एक ही चीज़ के बारे में, तो वर्ब का सिंगुलर होना लाजमी है। एग्जाम्पल लेते हैं, जुमलों की मदद से समझ लेते हैं इसको मजीद। इनकरेक्ट जुमले को देखते हैं, इसमें करेक्शन क्या करनी चाहिए हमें। The secretary and principal are coming. अब यहाँ पे देखें, मज़े की बात, हम क्या करके आते हैं, कहते हैं यार यहाँ पे सेक्रेटरी भी है, प्रिंसिपल भी है, तो आर आएगा, सही है, लेकिन ऐसा नहीं है। क्या कहा गया रूल में? टू सिंगुलर नाउन्स, दो सिंगुलर नाम और पर्सन यहाँ पे कितने हैं? एक है। एक ही पर्सन सेक्रेटरी भी है, प्रिंसिपल भी है, तो अब हमें रूल के मुताबिक क्या करना चाहिए? Verb must be singular. Verb को हमें क्या करना चाहिए? सिंगुलर करना चाहिए। तो करेक्ट जुमला हमारे पास क्या होना चाहिए? ऑब्वियसली जी आप सही कह रहे हैं, the secretary and principal is coming. जी हाँ, वही सेम रूल को हमने पकड़ के करना है इसे। टू सिंगुलर नाउन्स हैं, रेफर एक पर्सन को कर रहे हैं, एक चीज़ को कर रहे हैं, और वर्ब मस्ट बी सिंगुलर होना चाहिए, लाजमी होना चाहिए। द सेक्रेटरी एंड प्रिंसिपल एक ही आदमी है भाई, दो नहीं है। दो काम, दो नाम है उसके एक आदमी के, सेक्रेटरी भी है, प्रिंसिपल भी है, लेकिन आदमी एक ही है। तो उसके लिए हमें वर्ब में क्या करना चाहिए? वर्ब हमें सिंगुलर लेना चाहिए। तो हमने वर्ब सिंगुलर इज लिया तो हमारा जुमला करेक्ट हो गया। अब मज़े की बात, एक और बात ऐड करता चलूँ, अगर के प्रिंसिपल से पहले द का यूज़ होता तो फिर आप क्या यूज़ करते? आर यूज़ करते। क्यों यूज़ करते आर? क्योंकि भाई जब भी हम द आर्टिकल का यूज़ करते हैं तो हम किसी को स्पेसिफाई कर रहे होते हैं। अगर के द का यूज़ करते प्रिंसिपल से पहले तो आर यहाँ पे लाजमी था, आर सही था। बेसिकली हमने द यूज़ करके यहाँ पे शो किया कि यहाँ पे दो लोग हैं, द आर्टिकल स्पेसिफाई कर रहा है दो लोगों को, ये समझ लीजिए। Number three, if the singular subjects are preceded by each or every, the verb is usually singular. अगर के सिंगुलर सब्जेक्ट, ठीक है, और वो किससे स्टार्ट ले रहा है, ईच या एवरी से, तो उसका वर्ब क्या होना चाहिए? सिंगुलर होना चाहिए ऑब्वियसली। एग्जाम्पल करके हम समझते हैं। देखें, एक इनकरेक्ट सेंटेंस है, every boy and girl were ready. क्या करना चाहिए हमें? हमें क्या करना चाहिए? जो हमारी यहाँ पे वर, जो वर्ब है उसे क्या करना चाहिए? सिंगुलर करना चाहिए। क्यों भाई सिंगुलर करना चाहिए? यहाँ पे तो बॉय और गर्ल है, हम क्यों करें भाई? इस वजह से करें कि हमारे पास एक रूल है, वो रूल क्या कहता है कि जी सिंगुलर सब्जेक्ट्स हैं और वो किससे प्रोसीड कर रहे हैं, ईच या एवरी से। स्टार्ट किससे ले रहे हैं, ईच या एवरी से ले रहे हैं, तो वर्ब भाई क्या होना चाहिए? सिंगुलर होना चाहिए। तो जुमला इनकरेक्ट हो गया।
करेक्ट क्या होगा? देखें, every boy and girl was ready, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, सिंपल। क्या करना है, जब भी एवरी और ईच फर्स्ट पेज से जुमले के यूज हो, आगे चाहे जितने सब्जेक्ट हों, ठीक है, आगे चाहे जितने सब्जेक्ट्स हों, आपने क्या यूज करना है, सिंगुलर वर्ब यूज करना है। अब चाहे वो किस टेंस के भी हिसाब से हो, हैज हो या फिर वॉज हो या फिर इज हो, कोई सा भी टेंस हो, लेकिन आपने कौन सा वर्ब यूज करना होगा, आपने सिंगुलर वर्ब यूज करना होगा। बात समझ में आई? I hope so के समझ आया होगा। अभी आप अपनी कीमती राय दें कि इस वीडियो से आप क्या सीख पाएँ, कमेंट बॉक्स में बताएं। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। वीडियो के रिमेनिंग पार्ट्स जल्दी अपलोड किए जाएंगे।